इस नजारा देखने के लिए हम तरस रहते हैं पूरी लाइफ जो आज देखने मिल रहे है तो आप लोगो थांक यू और लव यू आल लव यू अपने बना है कोई ऐसा रिलेशन जो आपके साथ हमेशा चलने वाला इस गर के बार भी वो रिलेशन काम्याब देगा हां मेरे दोग बहुत अच्छे दोस्त बने है अभिशेक और अल्विस तो मुझे लगता है यह दोनों दोस्त मेरे साथ जिंदगी भर के लिए दोस्त रहने वाले हैं कि इतना फैर था अभिशेक मलान जो शुरुआत से उच जर्णी के इससार है अभिशेक और अगर मुझे जर्णी वोइस दिखा जाएगा तो बिग बॉस में हर दिन सर्वाइव करना वो भी बहुत बड़ी बात है तो मुझे जर्णी में अगर कंपैरिजन किया जाया तो म अगर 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 जीता है तो वह बी डिजर्विग है क्योंकि कही नगे जनता उनको बहुत जादा पसंद की है बड़ अगर अगर इस्ट्रॉगल बोला जायेगा तो जो वाइल काड़ा आते है उनको प्रुगल करना पड़ते है क्योंकि वहां एक दिन भी बहुत अगर अगर अभिशेक भी मेरा कितना भी जगरी है बट अम गेम को जब गेम की तरह देखते हैं कि नियर यहां पे मेरे अपनी बहन भी होती बट जब आख फ्यर गेम का आता है क्योंकि वहां पे 60 दिन रहना और जब हम वहां रहे हैं कभी जब आपको लोग रिजेक्त करत आपको नॉमिनेट करते हैं और जब आपसे जगरे करते हैं तो एक पॉइंट पर आता है यार मुझे यहां नहीं रहना है मुझे घर जाना है फैमली के पास जाना है तो वहां एक एक दिन सर्वाइव करना बहुत बढ़ी बात है तो अगर देखा जाए तो एल्विस का तो हम खुश बहुत जादा है कि अल्विस जीता है बट ऑविसी बात हम अभिशे को फर्स देसे वह स्ट्रगल करते देखते हुए आये हैं तो अगर वो जीता हो तो अगर अल्विस जीता है और उसने कहीं नहीं बिग बॉस का हिस्ट्री का रिकॉर्ड तोड़ा है क्योंक वी शीओ आघे गए मैंदे मेची पाव माज़े लाजी जाओ है नहीं मुझे लगता है कि वाइल्ड गाड शेंगता है कि उटर्स देख के या को अलेडि पता रहता है कि कौण ऐप्रूं की जेटिया यह भीशे mendile शंबग का चल रहा है मुझे पर मुझे लगता है Palacir यह स्ट्राटेजी होगा कि जाके इन लोग से ही दोस्ती करना है बट एक होता है ना कि मतब समझ में आ जाता है कि यह बंदे लोग सही है तो Elvis कहीं ने कहीं दिल से भी कनेक्ट हुआ है हम लोग से सरिफ ऐसा नहीं कि Manishah और Abhishay की स्ट्रॉंग प्रिस्नालिटी है या जो भी तो मुझे लगता है कि उनका कैनेक्शन हम लोग के साथ दिल से भी हुआ है कि मेरा मानना है कि मुझे कोई कितना बएंसल्ट कर रहे है या कुछ भी बोले अगर कोई बंदा मुझे डिजर्विंग लगता तो मुसको कभी नॉमिनेट करेंगे मुझे लगेगा नहीं अगर वो लड़ी भी है उसने इस शो के लिए बहुत कुछ किया है तो मेरा ऐसा न बाइसा नहीं अगर नॉमिनेशन में कुछ बेबी का डिजर्व करती थी तो फो तो वो आई वाइगा तो इस तुम ने आगे सिस्टम हिलाया पूरे बिग बॉस 16 सीजन का उसने रिकॉर्ट तो रहा है नो डाउट हम बहुत खुश है कि अल्विस जीता है क्योंकि एको तो मुझे लगता है अगर 60 दिन अगर जो भी जनता मुझे देखे है तो कहीं न कहीं मुझे इतना बोलना नहीं परेगा बट हम कभी भी दोस्ती सरे फाइदे के लिए नहीं करते हैं मेरा जो कैनेक्शन है वो चाहे अभिशे को या अल्विस उनसे बहुत प्योर और एकदम दिलवाल है अगर हम घर के अंदर कर रहे हैं तो बाहर भी करेंगे तो इस पर आइधिंग 60 दिन में अगर जो जनता मेर जर्नी देखा है तो हम किसी को कुछ भी करते हैं दिल से देते हैं मेरे अंदर बहुत प्यार भड़ा हुआ है तो हम जो करते हैं तो ऐसे दिल से करते हैं ऐसा कुछ लिए करते हैं तो घर करते हैं तो फ्रीज़ा जो इसा नहीं दो शोपाते हैं वहरा है तो अधियाह शोण एक बाद मेघा जोन पहले हैं अपने स्काद हैं गयाए तो क्या आप कुछ उनसे बात करें कि इस तरह के उन्होंने आपको के उपर बला है बहुत बड़ा एक फिल्म इंटास्टी के सबसे बड़ी अक्टरस नीए इस बयान दिया है और आगे इन फ्युचर जब हमको कोई मुवी मिलेगा या अलबम मिलेगा तो उनलों का ये जो सोच होगा वो भी साथ एक होदा गलत हो जाएगा कि मनीशा रानी अक्टरस भी बन सकती है अलबम भी कर सकती है हम यह कहेंगे हम यह कहेंगे क्योंकि मैंने लाइफ में अभी बी अगर मुझे मौका मिलेगा तो हम फुल ट्राइ करेंगे कि अपना वेस्ट दे और जो भी स्टेज उसमें हम करके दिखा हैं क्या कुछ सीखा है थोड़ा कम तो नहीं बोल सकते हैं बड मेरा नहीं है कि सामने वाला कम जादा सुनते नहीं है तो अभी कहना थोड़ा सुनेंगे भी जैसे आप लोगा सुनके बोल रहा है वर नहीं किसी को बोलने पी नहीं है ऐसा होता है मेरे साथ तो सामने वाला का थोड़ा सुनना थोड़ा पेसेंस रखना यही मनिशा बेक्वास करते वाली है मनिशा जी मनिशा जी मनिशा जी मनिशा जी मनिशा जी